हिटलर ने अपने शासन को मजबूत करने के लिए तथा अपने विचारों से लोगों को प्रभावित करने के लिए कई तरीके अपनाए थे। इसी को आर्ट ऑफ प्रोपेगेंडा कहते हैं जिसके तहत विभिन्न प्रचार माध्यमों के द्वारा लोगों को भ्रमित किया जाता था। तो आज हम इस टॉपिक को आपसे डिस्कस करने वाले हैं। तो मैं हूँ सुनील Anand sir और आप पढ़ रहे हैं Nazism and the rise of Hitler. आइए शुरू करते हैं। The art of propaganda. The Nazi regime used language and media with care and often to great effects. जो नाजी लोग थे उन्होंने अपने शासन काल के दौरान जो भाषा था और जो प्रचार तंत्र था, मीडिया था, उसका उपयोग अपने हक में बड़े ही खूबसूरत ढंग से, बड़े ही प्रभावकारी ढंग से किया था। जो नाजी थे उन्होंने हर हर शब्द का प्रयोग बहुत ही अच्छे ढंग से किया था। उन्होंने कभी भी अपने प्रचार के प्रोपेगेंडा में किलिंग शब्द का प्रयोग नहीं किया, हत्या का प्रयोग नहीं किया था। मारना या हत्या करना, ऐसे किल या मर्डर, ऐसे वर्ड का प्रयोग किसी भी डॉक्यूमेंट्स में नहीं किया था। Mass killings were termed as a special treatment और फाइनल सॉल्यूशंस फॉर ज्यूज। जो बड़ी संख्या में लोगों को एक साथ जब हत्याएँ की जाती थी तो उसको फाइनल सॉल्यूशन कहा जाता था, स्पेशल ट्रीटमेंट कहा जाता था, खास उपचार। सोच लीजिए कि किसी को आप मार रहे हैं और उसको कहा जा रहा है कि हम आपका इलाज कर रहे हैं। कैस किस तरह से शब्दों का चयन किया गया था। और जो ज्यूज थे उनको जब मारा कहा जाता था तो उसको फाइनल सॉल्यूशन कहा जाता था और ये कहा जाता था कि इनका तो अंतिम समाधान कर दिया गया है। इसी प्रकार से जो जर्मन लोग थे उनको जब मारा जाता था, जो डिसेबल्ड लोग थे, तो उसके लिए इथोनेशिया शब्द का प्रयोग किया जाता था, दया मृत्यु का शब्द किया जाता था। ऐसा उनके द्वारा कहा जाता था कि ये जो विकलांग लोग हैं ये अपने जीवन से बहुत परेशान हैं और हम इसको इन दुखों से मुक्त कर रहे हैं, और यह कह करके उनकी हत्या की जाती थी। इसी प्रकार से सिलेक्शन और डिसइंफेक्शन शब्द का प्रयोग किया जाता था। जहाँ पर इनकी हत्याएं की जाती थी उस जगह को कहा जाता था कि ये इन्फेक्टेड लोग हैं और इस इन्फेक्टेड लोगों को हम समाप्त करके इस पूरे क्षेत्र को जो इन्फेक्शन मुक्त क्षेत्र बना रहे हैं। इसी प्रकार से इवैक्यूएशन शब्द, इवैक्यूएशन का मतलब होता है खाली करना, लेकिन यहाँ पर इवैक्यूएशन का मतलब होता था कि मारने के लिए लोगों को गैस चैम्बर में ले जाना जब होता था तो उसके लिए वे लोग इवैक्यूएशन शब्द का प्रयोग करते थे।
Do you know what gas chambers were called? तुम्हें जो गैस चैम्बर था उसको डिसइंफेक्शन एरिया कहा जाता था और और वो ऐसा जगह होता था जो बाथरूम की तरह दिखता था और एक नकली शॉवर हेड्स होते थे, झरना होता था। समझ लीजिए झरना से पानी गिरने की जगह पे गैस गिरे तो क्या हो, तो ऐसा ही वहाँ पर कुछ होता था। मीडिया का प्रयोग और उसका सपोर्ट अपने रिजीम को पॉपुलर बनाने के लिए, अपने दृष्टिकोण को लोगों तक पहुँचाने के लिए बड़ी सावधानी के साथ नाजियों ने किया था। Nazi ideas were spread through visual images, films, radio, posters, catchy slogans and leaflets. वो सभी चीज़ का प्रयोग किया गया अपने विचार को प्रचार करने के लिए, चित्र के माध्यम से, सिनेमा के माध्यम से, रेडियो के माध्यम से, पोस्टर के माध्यम से, स्लोगन के माध्यम से, हर माध्यम से उन्होंने अपने विचारों को लोगों तक पहुंचाना जरूरी समझा है। इसका मतलब यह है कि वो प्रचार का महत्व अच्छी तरह समझते थे कि इस प्रचार के द्वारा वह लोगों के मन मस्तिष्क में अपने विचारधारा को बिठाना चाहते थे। पोस्टर्स जो होते थे उसमें वैसे लोग थे जिनको वो एनिमी समझता था, आ, उनको दिखाया जाता था और जर्मन लोगों में उनके प्रति ये धारणा बना दी जाती थी, गंदी धारणा बना दी जाती थी कि ये सब जो है वो समाज के दुश्मन हैं। जो सोशलिस्ट और लिबरल्स थे उनको कमज़ोर कहा जाता था और डिजेनरेट मतलब अनुत्पादक कहा जाता था, बेकार कहा जाता था। They were attacked as malicious foreign agents, उन्हें विदेशी एजेंट तक कहा जाता था, यानी देश में रह कर के वे लोग विदेश के लोगों के लिए काम करते हैं, ऐसा कह करके उनके प्रति दुर्भावनाएँ फैलाई जा रही थी यहूदियों के द्वारा। प्रोपेगेंडा फिल्म का निर्माण किया जाता था जिसमें कि ज्यूज को आ, से नफरत की भावना को बढ़ावा मिलता था। ऐसे ही एक फिल्म था द इटर्नल ज्यूज, इसमें उन्होंने लोगों में यहूदियों के प्रति नफरत को बढ़ाने वाला ये फिल्म था और ये काफ़ी पॉपुलर फिल्म हुआ था। Orthodox Jews was stereotyped and mark, जो परंपरावादी यहूदी थे उनके प्रति जो धारणा बनाई गई थी, तो जो ज्यूज थे उनको समाज से अलग दिखाने के लिए ये दिखाया जाता था कि वे लोग लंबी दाढ़ी रखने वाले लोग होते हैं और काफ्तान पहनते थे। काफ्तान एक खास तरह के कपड़े होते थे, तो ऐसे कपड़ों में उन्हें दिखाया जाता था। हालाँकि वास्तविकता ऐसी नहीं थी। जो जर्मन यहूदी थे या जर्मन थे उनमें भेदभाव करना असंभव था, उनको अलग-अलग दिखाना संभव नहीं था। लेकिन फिर भी उनके प्रति इस तरह की भाव को व्यक्त किया गया था। They were referred to as vermins, rats and pests. उनको चूहा, केचुआ या कीड़े मकोड़े की तरह दिखाया जाता था। Their movements were compared to those of rodents. Nazism worked on the minds of the people, tapped their emotions and turned their hatred and anger at those marked as undesirable. तो ऐसे जो अवांछित लोग थे उनके प्रति गुस्सा और घृणा को भरने के लिए, उनके दिमाग पर अपने प्रभाव को बढ़ाने के लिए उन्होंने हर तरह के हथकंडे को अपनाया। Nazis made equal efforts to appeal to all the different sections of the population. Uh, they sought to win their support by suggesting that Nazis alone could solve all their problems. तो समाज के हर वर्ग को अट्रैक्ट करने के लिए नाजियों ने हर तरह के प्रयास किए। उन्हें कहा गया कि वे सभी की समस्याओं को, सभी तरह की समस्याओं को सॉल्व कर सकते हैं। यहाँ पर एक चित्र दिया हुआ है, इसमें इस जो एक प्रचार का पंपलेट था नाजियों के द्वारा जारी किया गया था 1932 ईस्वी में, उसमें क्या लिखा है आइए देखते हैं। German farmers you belong to Hitler, why? German किसान आप हिटलर से संबंधित हो क्यों? The German farmer stands in between two great dangers today. One danger American economic system, big capitalism, the other is Marxist economic system. जो जर्मन के किसान है वो दो पार्टों के बीच में पिस रहा है। एक तरफ तो अमेरिका का अर्थव्यवस्था है जो पूंजीवादी अर्थव्यवस्था है, दूसरी तरफ मार्क्सिस्ट अर्थव्यवस्था जो बोल्शेविज्म वाली है रूस की, उसके बीच में जर्मन के किसान पीस रहे हैं। Big capitalism and Bolshevism work in hand. They are born of Jewish thought and serve the master plan of the world Jewry. ये जो कैपिटलिज्म और बोल्शेविज्म है, ये दोनों हाथ में हाथ मिलाकर के काम करते हैं। ये दोनों का जन्म ज्यूज विचारों से हुआ है और ये पूरे विश्व को यहूदी बनाना चाहते हैं। Who alone can rescue the farmers from the danger. इस खतरे से यहाँ के किसान को कौन बचा सकता है? सिर्फ राष्ट्रीय समाजवाद। इस तरह के पोस्टर 1932 में लगाए गए थे।
चुनाव के दौरान यहाँ हिटलर को दिखाया गया एक आर्बिटर के रूप में, एक रक्षक के रूप में। 1920 ईस्वी में इस पोस्टर को जारी किया गया था। इसमें जो युद्ध के समय फर्स्ट वर्ल्ड वार में आपको पता है, आपको हम बता चुके हैं कि हिटलर सेना के रूप में भाग लिया था, तो उसी को इसमें दिखाया जा रहा है ताकि लोग उन्हें ज़्यादा अच्छा देशभक्त समझें। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो इसको सब्सक्राइब करना ना भूलें और इस वीडियो के प्रति इस आपकी क्या सोच है, अगर आप कोई क्वेश्चन हो तो आप कमेंट बॉक्स में अवश्य लिखें। Thanks for watching, have a good day.